हाय दोस्तों, नमस्कार। मैं हूं आपका दोस्त और इस चैनल का होस्ट। आप सबका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में। आज फिर एक बार आपके लिए लाया एक नया वीडियो जिससे आप जान सके कुछ अमेजिंग बातें। तो आइए शुरुआत करते हैं आज का अपना ये वीडियो। दोस्तों, पिछले कुछ महीनों में इस कोरोना की वजह से बहुत बुरी चीज़ों का सामना हमें करना पड़ा, तो वही दूसरी तरफ कुछ अच्छी चीज़ें भी दुनिया ने पहली बार महसूस की। उन दिनों पहली बार दुनिया ने फ्रेश एटमॉस्फेयर का मज़ा लिया, तो कई जगह पे क्लीन एनवायरनमेंट की वजह से हिमालय तक की चोटें दिखाई दी। एक तरफ ये सब अच्छा हो रहा था तो दूसरी तरफ कोरोना ने हम सबको घर में बैठा कर work from home ये कंसेप्ट लाई। यह कंसेप्ट किसी के लिए फ़ायदे की थी तो किसी के लिए बहुत नुकसान की भी थी। इस work from home के चक्कर में हम Technology के ऊपर कुछ ज़्यादा ही डिपेंड हो गए, क्योंकि ऑनलाइन रहते रहते हमारा मोबाइल, laptop, टैबलेट जैसे Smart Gadgets का यूज़ करना पड़ गया। वैसे देखा जाए तो एक अच्छी चीज़ भी हो रही थी, क्योंकि लोग नई Technology को अपना कर आगे बढ़ रहे थे। लेकिन मेरे दोस्तों, एक तरफ Technology का बढ़ता हुआ यूज़ तो दूसरी तरफ ऑनलाइन एजुकेशन के नाम पे हम छोटे-छोटे बच्चों के हाथ में स्मार्टफोन थमा रहे थे। लेकिन क्या आपको लगता है ये सब सही चल रहा है? क्योंकि भले ही Technology हमारे लिए फ़ायदे की हो, लेकिन उन छोटे बच्चों का क्या जिनके छोटे-छोटे हाथों में हमने laptop, कंप्यूटर पकड़ा के उनको कंप्यूटर लैंग्वेज, कंप्यूटर कोडिंग जाने क्या-क्या सिखाने के उनके पीछे लगा दिया। फिलहाल ये तो मेरा एक छोटा सा ऑब्जर्वेशन था जो मैं आपके साथ Share करना चाहता था। लेकिन आज के वीडियो की बड़ी बात यह है कि फ़िलहाल सभी जगह पे इस फेस्टिवल सीजन की धूम मची हुई है और उसके तहत सभी दुकानों में, ऑनलाइन साइट पे भी और शॉपिंग मॉल में भी बहुत सारे प्रोडक्ट के ऊपर बम्पर डिस्काउंट दिए जा रहे हैं और हम जैसे कस्टमर उनकी बातों में आके बहुत सारे प्रोडक्ट को या फिर चीज़ों को खरीद भी लेते हैं। इसमें आपको एक मज़ेदार बात बताता हूँ, चाहे वो ऑनलाइन हो या ऑफलाइन, सभी लोगों को सबसे ज़्यादा पसंद आने वाला और बाज़ार में सबसे ज़्यादा खरीदा जाने वाला प्रोडक्ट है बाज़ार में आ रहे नए नए स्मार्टफोन। ये मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि इस चीज़ को मैंने खुद जाना और पहचाना है। कल सुबह की बात है, मैं हमेशा की तरह मॉर्निंग के लिए जा रहा था, तभी मेरे घर के पास एक ऑनलाइन शॉपिंग साइट का डिलीवरी पॉइंट है। यहाँ पे मैं किसी भी कंपनी या फिर शॉपिंग साइट का नाम नहीं लेना चाहता क्योंकि मुझे उनसे कुछ प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ अपने बढ़ते जा रहे स्मार्ट गैजेट यूज़ की। मैंने वहाँ पे डिलीवरी पॉइंट पे ठीक से देखा तो मुझे 20-25 लड़के अपनी बड़ी-बड़ी बैगों में सामान भरते हुए दिखाई दिए, जो कि सिटी के अलग-अलग जगह जाके प्रोडक्ट की डिलीवरी करने वाले थे। वैसे तो एक सुबह की एक ही टीम थी, दोपहर की टीम तो अलग ही थी। मैंने उन लड़कों से बातचीत की और जाना कि इस टोटल माल में से 80% बॉक्स के अंदर तो सिर्फ मोबाइल फ़ोन है और बाकी 20% में सिर्फ छोटी-मोटी चीज़ें हैं।
ये सुनकर तो मुझे शौक ही लग गया। दोस्तों, आज ये पूरी बात जानकर तो मैं एब्सोल्युटली ब्लैंक ही हो गया और आज इस वीडियो के ज़रिए मैं आपको वही बताने की कोशिश कर रहा हूँ। तब मैंने सोचा और जाना कि अगर मेरे सिटी के एक छोटे से डिलीवरी आउटलेट में से दिन के एक टाइम में अगर इतने सारे मोबाइल पूरे सिटी में डिस्ट्रीब्यूट होते हैं तो सोचिए पूरे india में एक दिन में कितने सारे मोबाइल डिस्ट्रीब्यूट होते रहेंगे। और तब जाके मुझे याद आई रजनीकांत और अक्षय कुमार की मूवी Robot 2.0, जिसमें अक्षय कुमार इस मोबाइल के बढ़ते यूज़ के ऊपर रोकथाम लगाने की कोशिश में मर जाता है और मरने के बाद वो बन जाता है पक्षीराज। फिलहाल मार्केट में ऑनलाइन शॉपिंग के लिए बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल है। आज मैं उनमें से कुछ साइट्स की डिटेल जानकारी देना चाहता हूँ। जैसे कि आप लोगों को पता है, अपनी इंडियन इकोनॉमी जीडीपी के ऊपर खड़ी है। मार्केट में जितना ज़्यादा ट्रांजैक्शन होगा उतनी अपनी इकोनॉमी बढ़ेगी और उतना ही जीडीपी भी स्ट्रांग होते जाएगा। और इस इंडियन इकोनॉमी को और स्ट्रांग बनाने का कंट्रीब्यूशन अलग अलग कैटेगरी के अलग अलग प्रोडक्ट का है। जैसे कि आप पिक्चर में देख देख रहे हैं, यह लेटेस्ट मार्केट सर्वे के अनुसार टोटल इकोनॉमी के 48 परसेंट शेयर का कंट्रीब्यूशन सिर्फ इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम का है और बाकी सब प्रोडक्ट उसके नीचे आते हैं। और इस प्रोडक्ट को सपोर्ट और प्रमोट करती है मार्केट में मौजूद अलग अलग शॉपिंग साइट, जैसे कि अमेज़ॉन, फ्लिपकार्ट, शॉपक्लूज, मिंत्रा, ऐसे बहुत सारी। इसका हर एक का अलग अलग कस्टमर ग्रुप भी है। और फिलहाल के इन दिनों में भी अमेज़ॉन और फ्लिपकार्ट यह एक ऐसी शॉपिंग साइट है जो सबकी फेवरेट और पॉपुलर भी है। और इसके साथ ही दोनों कंपनियों का साल का टर्नओवर भी बहुत ज़्यादा है। और ऐसा भी बोलना गलत नहीं होगा कि यह दोनों कंपनी नंबर वन पोजीशन पर है। और लगातार पिछले आठ दस साल का रिकॉर्ड देखा जाए तो इस ऑनलाइन साइट के द्वारा सबसे ज़्यादा डिमांड मोबाइल फ़ोन की है। और अगर हर साल ऐसा रहा तो 2022 और 23 तक यह मोबाइल की डिमांड पूरे वर्ल्ड में 1400 मिलियन तक और सिर्फ india में 500 मिलियन के भी ऊपर हो सकती है। और वैसे भी यह रिकॉर्ड तो सिर्फ ऑनलाइन शॉपिंग वालों का है, इसमें अगर ऑफलाइन शॉपिंग वालों को भी कंसिडर किया जाए तो यह काउंट तो और भी बढ़ेगा। दोस्तों, ये सब इंफॉर्मेशन देखकर तो मुझे तो यकीन हो रहा है कि मोबाइल हमारी दुनिया में नहीं तो हम उनकी दुनिया में जा रहे हैं और हम चारों तरफ से उनसे घिरते जा रहे हैं। इस बढ़ते हुए मोबाइल का डिमांड देखकर मुझे तो यकीन हो रहा है कि आगे जाके हमें बहुत बड़ी मुश्किलों का सामना करना पड़ सकता है, क्योंकि जितना ज़्यादा मोबाइल का यूज़ बढ़ेगा उतने ज़्यादा टावर भी हमें लगाने पड़ेंगे। और सबसे ज़्यादा खतरा तो उस मोबाइल टावर और मोबाइल से निकलने वाले हाई फ्रीक्वेंसी Radiation वेव से है। दोस्तों, अपने यहाँ पे telecom regulatory authority of India T R A I मतलब ट्राई के अनुसार किसी भी मोबाइल टावर से निकलने वाले इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फ्रीक्वेंसी की रेंज 400 मेगाहर्ट्ज़ और 3 गीगाहर्ट्ज़ रखी गई है। लेकिन असल में यह फ्रीक्वेंसी की रेंज हमेशा दिए गए लिमिट के ऊपर ही पाई गई है। फ़िलहाल हम 4G से 5G की तरफ बढ़ रहे हैं और इस दौरान बहुत सारे नेटवर्क signal प्रोवाइड करने वाली कंपनियों के बीच कस्टमर को अट्रैक्ट करने के लिए कंपटीशन चालू है और इसके लिए उनसे दी जाने वाली नेटवर्क सर्विस को वो अच्छा करते जा रही है। इसका मतलब ऐसा नहीं कि वो लेटेस्ट और एडवांस इक्विपमेंट को यूज़ करते जा रही है, तो उसका मतलब है वो इस खतरनाक कंपटीशन को जीतने के लिए उनके रेडियो फ्रिक्वेंसी Radiation के लेवल को ही बढ़ाती जा रही है। जैसे आप सब लोगों को पता है, हर एक मोबाइल में एक एंटीना मौजूद होता है जो इस हाई फ्रीक्वेंसी रेडियो वेव्स को कैच करके अपने मोबाइल में नेटवर्क signal पहुंचाता है। पर इस दौरान इस एंटीना के ज़रिए हमारे मोबाइल में से अनवांटेड हाई फ्रीक्वेंसी एनर्जी का उत्सर्जन कंटिन्यूसली होते रहता है और कभी इस एंटीना के पास सिर या शरीर के हिस्से आ गए तो वह इस हाई फ्रीक्वेंसी एनर्जी को एब्जॉर्ब कर कर सकते हैं और इसे हीट में बदल सकते हैं। और इसी कारण हम brain cancer, tumour, hyper stress, male fertility, glucose metabolism जैसे खतरनाक बीमारियों के शिकार होते जा रहे हैं। और सिर्फ ये इतना ही सीमित नहीं है, तो इस वजह से एक आम इंसान की आयु जो पहले 75 से 80 साल की रहती थी वो अब सिर्फ 55 से 60 साल हो गई है। और इसका सबसे बड़ा असर अपने बच्चे और next Generation पे भी पड़ रहा है, जिसका असर हमें अभी से दिखाई दे रहा है। जैसे कि नंबर एक, ट्यूमर। दोस्तों, मैं आपको घबराने के लिए नहीं बता रहा, लेकिन आजकल सामने आई हुई रिसर्च बता रही है कि ज़्यादा फ़ोन, मोबाइल फ़ोन के इस्तेमाल की वजह से हमारे बच्चों में ब्रेन ट्यूमर का खतरा बढ़ते जा रहा है। नंबर दो, अफेक्ट ब्रेन एक्टिविटी। बच्चों के हाथ में मोबाइल फ़ोन आते ही इस इलेक्ट्रोमैग्नेटिक Radiation की वजह से उनकी ब्रेन एक्टिविटी दिन ब दिन कम होते दिखाई दे रही है। नंबर तीन, एकेडमिक परफॉर्मेंस। बहुत से बच्चे अपने साथ स्कूल में मोबाइल कैरी करते हैं, जिसकी वजह से क्लास में और ट्यूशन में वह अपना पूरा ध्यान नहीं दे सकते और जिसका नतीजा है उनका कम होते जा रहा एकेडमिक परफॉर्मेंस। नंबर चार, इनएप्रोप्रिएट मीडिया। कुछ अलग गैजेट के साथ ही मोबाइल फ़ोन्स एक ज़रिया है जिससे कि जो चीज़ें फ़ोटोग्राफ, कुछ वीडियो या फिर कुछ टेक्स्ट मैसेजेस जो बच्चों ने नहीं देखने चाहिए, अगर वह देख लिए तो उस बच्चे का भविष्य अंधेरे में चला जा सकता है। नंबर पाँच, स्लीप डिस्ट्रप्शन। अपने फ्रेंड के साथ लेट नाइट टॉक या फिर ऑनलाइन गेमिंग के वजह से अभी बहुत सारे बच्चे रात में पूरी तरह ठीक से सो नहीं पा रहे और जिसकी वजह से उनकी नींद पूरी नहीं होती और उसका डायरेक्ट असर उनके दिन में हो रही वर्क एक्टिविटी के ऊपर भी हो रहा है। नंबर छः, मेडिकल इश्यूज। ये तो ऑब्वियस होना ही है। अगर बच्चा उसके फ्री टाइम में बाहर जाकर ग्राउंड पे फिजिकल एक्टिविटी करने की जगह पर दिन भर गेम खेलता रहेगा तो उसे आगे जाके डायबिटीज़ और हाइपरटेंशन जैसे बीमारियाँ तो होने ही है।
नंबर सात, मेंटल हेल्थ। इस सोशल मीडिया की वजह से बच्चों में आ रही प्री मैच्योरिटी, डिप्रेशन या फिर कहिए एनेक्सिटी, जिससे कि बच्चे ऑनलाइन अटेंशन नहीं दे पा रहे और हम सब बच्चों के फिजिकल और मेंटल हेल्थ के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं। तो दोस्तों, हो सके तो बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा इस मोबाइल और सोशल मीडिया की दुनिया से दूर रखिए। सेफ्टी स्टैंडर्ड्स एंड लाइसेंसिंग। इस बढ़ती जा रही आबादी के साथ बढ़ते जा रहे इस मोबाइल फ़ोन की Radiation की रोकथाम के लिए कुछ गवर्नमेंट और रेगुलेटरी बॉडीज़ आगे आई है, जिन्होंने कुछ राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय सेफ्टी स्टैंडर्ड बनाए हैं। और इसमें एक जो बहुत पॉपुलर सेफ्टी स्टैंडर्ड है वो है International Commission on Non Ionizing Radiation Protection, I C N I R P. और अब तक इसे 80 से अधिक देशों द्वारा अपनाया गया है। लेकिन एक बुरी बात भी है कि इसमें अपना india का नाम कहीं पे भी नहीं है। इस स्टैंडर्ड के तहत मोबाइल कंपनियां एक दिए गए लिमिट के ऊपर Radiation का एक्सपोज नहीं कर सकती। अगर ऐसा उन्होंने किया तो उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। स्विट्ज़रलैंड, ऑस्ट्रेलिया, जर्मनी, फ्रांस जैसे बहुत सारे देश हैं जहाँ पे इस मोबाइल फ्रिक्वेंसी के रेंज को कम से कम रखा जा रहा है। दोस्तों, मैं सिर्फ इस वीडियो के ज़रिए कोशिश कर रहा हूँ कि इस सच्चाई को आपके सामने ला सकूँ और हो सके तो हमारे आगे आने वाले जनरेशन को बचा सकूँ। इस वीडियो के ज़रिए अगर आपको थोड़ी सी भी जानकारी मिली हो और अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो ज़रूर इसे Like और Share कीजिए। वैसे चैनल तो आपने सब्सक्राइब पहले से किया रहेगा। Thanks a lot.